Welcome to Our Channel. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं EXERCISE-8.4 का क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट। और अगर आपने अब तक पिछली वीडियोस नहीं देखी तो भाई देर किस बात की है, जाइए और देखिए, अपलोडेड है वीडियोस और सब कुछ अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करें। पहला क्वेश्चन क्या रहा है, एक्सप्रेस करना है हर एक ट्रिगो रेशियोज को कॉट ए की टर्म्स में। कॉट ए की टर्म्स में आपको इसके लिए फॉर्मूलेज याद होने चाहिए हर एक चीज़ों की। तो भाई देखो साइन ए, ठीक है, साइन को मुझे कॉट में चेंज करना है, तो साइन का रिलेशन अब देखो जरा किसके साथ होता है, साइन का रिलेशन किसके साथ होता है, कॉसेक के साथ होता है। तो क्या मैं साइन ए को लिख सकता हूं वन बाई कॉसेक? लिखने का रीजन यह है बिकॉज कॉसेक का रिलेशन कॉट के साथ होता है, तो रिलेशन एक दूसरे से बनानी पड़ेगी। भाई साइन का कॉसेक हो गया, ओके, बट कॉसेक का स्क्वायर की टर्म्स में होता है कॉट, तो वाई नॉट इसका भी स्क्वायर कर दें और इसका भी स्क्वायर कर दें, कुछ ना कुछ तो बेनिफिट हो ही जाएगा। ये हो गया स्क्वायर, ओके। अब देखो कॉसेक स्क्वायर का फॉर्मूला होता है 1 plus cot square A. Cosec square होता है 1 प्लस कॉट स्क्वायर ए के। Got it, no issue, okay. क्यों लिखा तो यहां पे लिख दो बिकॉज रीजन दे दो, चूंकि cosec square A is equal to 1 plus cot square A, ये हमने रीजन दे दिया यहाँ पे। चलिए भाई ये भी ठीक है। जब लेकिन हमें चाहिए साइन ए, तो स्क्वायर हटेगा, जब स्क्वायर हटेगा तो दूसरी तरफ जाता है रूट में, ओके ठीक है। अब एक चीज़ देखो, जब रूट से 1 का रूट तो 1 ही होगा और यहाँ पे है 1 प्लस कॉट स्क्वायर ए, ये तो ऐसे ही रह जाएगा क्योंकि होल स्क्वायर के ऊपर रूट होता है तो हटता है, पर्सनली एक के ऊपर रूट है, इसके ऊपर नहीं है, दैट्स वाई नहीं हटेगा। तो साइन ए की वैल्यू ये आ गई, कोई दिक्कत परेशानी आई होप यहाँ तरीके से सेक की वैल्यू निकालनी और टेन की निकालनी है। तो भाई मैं पहले टेन की वैल्यू निकाल लेता हूँ, मेरे लिए टेन निकालना ज़्यादा ईजी है अभी, क्योंकि टेन की वैल्यू होती है 1 अपॉन में कॉट ए, तो टेन तो डायरेक्ट कॉट में चेंज हो गया। अब मुझे निकालना है सेक का, तो सेक ए के लिए एक फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला ये है कि सेक का रिलेशन होता है किसके साथ पता है, टेन स्क्वायर के साथ, क्योंकि सेक का निकालना है टेन की टर्म्स में। तो भाई सेक को मैं लिख सकता हूं one plus tan square A, क्योंकि सेक स्क्वायर होता है one plus tan square A. Okay, one तो यूं रह गया, टेन को लिख दिया मैंने वन अपॉन में देखो कॉट ए और का होल स्क्वायर, तो ये हो गया वन प्लस वन अपॉन में cot square A. Got it. ये वैल्यू किसकी आई, सेक स्क्वायर ए की वैल्यू आ गई। अब इससे हमें क्या बेनिफिट होना है, देखो सेक स्क्वायर को ऐसे ही रहने दो, अभी यहाँ पे एलसीएम ले लो तो हो जाएगा कॉट यहाँ पे मल्टीप्लाई, तो cot square A plus one upon में cot square A. Got it. Square हटेगा रूट में जाएगा, स्क्वायर हटा तो रूट में गया, तो आया cot square A plus one upon में कॉट स्क्वायर। यहाँ तो कोई परेशानी नहीं होगी। तो भाई सेक ए की वैल्यू आ गई under root one plus cot square A, और यहाँ से कॉट बाहर, यहाँ से कॉट बाहर। ओके, समझ आया, कॉट यहाँ से बाहर हो गया क्योंकि होल स्क्वायर था ये। तो सेक की वैल्यू आ चुकी है कॉट की टर्म्स में। गॉट इट। टेन पहले आ गया था, तो ये भाई इसका पहला पार्ट था, ये इसका यहाँ से तीसरा पार्ट था टेन का, और ये दूसरा पार्ट था, एंड सो ऑन। इसके बाद से यहाँ, यहाँ तो कोई परेशानी नहीं है। चलें आगे, अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। ये कह रहा है write all the other trigo ratios of angle A in terms of sec A. Angle A के जितने भी रेशियोज होंगे सबको सेक में। तो भाई देखो टोटल कितने रेशियोज होते हैं, आपको पता है टोटल सिक्स रेशियो होते हैं। सेक है एक है, यानी कि पांच बच गए, तो पांचों को सेक में चेंज करना है। तो भाई क्यों ना स्टार्ट करा जाए इसका भी सॉल्यूशन। देखो भाई सबसे पहले मैं लेता हूं साइन। ओके, साइन का सेक के साथ रिलेशन नहीं है, बट साइन स्क्वायर का रिलेशन होता है किसके साथ, वन माइनस कॉस स्क्वायर ए। इसका रीजन क्या है, क्यों लिया ऐसा हमने, बिकॉज वन माइनस कॉस का रिलेशन होता है सेक के साथ। तो भाई स्क्वायर है तो ये भी स्क्वायर। क्यों हुआ ऐसा, क्योंकि कॉस ए जो है वो होता है वन बाई सेक ए के इक्वल। थोड़ा सा एलसीएम ले लो, देखो तो sec square A minus one upon में सेक स्क्वायर ए, यह है साइन स्क्वायर ए। स्क्वायर हटा दूसरी तरफ रूट में शिफ्ट हो जाएगा, देख रहे हो, स्क्वायर हटा तो रूट में गया। अब एक चीज़ बताओ आप ही भाई, ये क्या होल स्क्वायर है? नहीं है, तो ये ऐसे ही रह गया और सेक स्क्वायर बाहर आएगा तो बच गया सेक ए, और ये वैल्यू किसकी है? साइन ए की। क्योंकि मुझे साइन ए चाहिए था, सिर्फ रेशियो चाहिए थे, स्क्वायर नहीं चाहिए थे, दैट्स वाई साइन ए आ गया। इसी का सेकेंड देखते हैं अब, और क्या निकालना है, कॉस ए को भी करना है। तो कॉस ए का तो भाई सीधा रिलेशन होता है वन बाई सेक ए, कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें। तीसरा क्या करना है, टेन भी कर देते हैं। जब टेन ए होता है स्क्वायर की टर्म्स में, अभी पिछला क्वेश्चन देखा अगर थोड़ा सा भी आपको याद हो तो भाई टेन का रिलेशन होता है सेक के साथ, कैसा? तो टेन स्क्वायर ए होता है sec square A minus one. ये फॉर्मूलेज आपको याद होंगे, करे हैं आपने। स्क्वायर हटा तो यहाँ पे गया रूट में, स्क्वायर हटा तो ये रूट में चला गया, तो टेन ए आ गया sec square A minus one. Got it, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। चौथा, जब टेन हो गया तो वाई नॉट कॉट भी निकल ही जाए। कॉट होता है वन अपॉन में टेन, तो वन अपॉन और टेन हमने निकाला है अभी, तो कॉट भी आ गया। एक क्या रह गया आप ही बता दो, एक रह गया कॉसेक। भाई कॉसेक भी निकाल ही लेते हैं यार। पांचवा कॉसेक, कॉसेक ए की वैल्यू होती है वन बाई साइन ए, सीधा रिलेशन, और यानी कि साइन का उल्टा। तो वन अपॉन, देखो साइन ये है और वहां पे वन अपॉन है, तो ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर, तो कुछ ऐसा हो जाएगा sec A upon under root जो ये वैल्यू थी, उल्टा कर दो इसको, sec square A minus one, नीचे का ऊपर, नी-, ऊपर का नीचे। समझ आया? तो इस तरह से आपका ये क्या हुआ, कंप्लीट क्वेश्चन नंबर टू, पांचों के पांचों रेशियोज अदर निकल गए। तो ये क्वेश्चन नंबर वन और टू थोड़ा सा टफ लगता है बच्चों का, बट ओवरऑल सॉल्यूशन उसका ये रहा। ओके, आई होप यहाँ तक कोई डाउट नहीं। आगे मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में क्वेश्चन नंबर थ्री के साथ। जी हाँ, लेकिन आपको चाहिए live classes, recorded videos, assignment, notes and everything, 10th की पूरी की पूरी मैथ सीरीज, तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करो, डाउनलोड करो रियल कंसेप्ट इंस्टीट्यूट का ऐप प्ले स्टोर से, और इस नंबर पे हमें Whatsapp या मैसेज करो, आपको बैच में ऐड कर लेंगे, प्रॉपर आपको क्लासेस प्रोवाइड की जाएगी। Thank you so much for watching this.